इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंडियन contract act 1872 के सेक्शन 124 जो contract of indemnity को डिफाइन करता है, और सेक्शन 125 जो राइट ऑफ indemnity holder के बारे में बताता है। सेक्शन 124 को हम पढ़ेंगे जो contract of indemnity को डिफाइन करता है। तो ये कंट्रैक्ट क्या बताता है कि ये ऐसा कंट्रैक्ट है जिसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी को प्रॉमिस करती है कि अगर आपको कोई भी लॉस हुआ, ठीक है, वो लॉस उसकी वजह से हुआ या किसी दूसरे पर्सन की वजह से हुआ, उस लॉस को भरने की जिम्मेदारी उसकी है, ये प्रॉमिस करता है, ठीक है ना। तो उसी को contract of indemnity बोलते हैं। इसमें क्या आ गया, दो पार्टीज है, एक पार्टी है इंडेमनीफायर, इंडेमनीफायर वो हुई जो प्रॉमिस करती है, ठीक है, और दूसरी पार्टी जो है indemnity holder. Indemnity holder कौन सी है, जिसके साथ प्रॉमिस किया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या है, indemnity होल्डर को ये आश्वासन मिलता है कि अगर इस कंट्रैक्ट में कोई लॉस उसको हुआ भी तो इंडेमनीफायर उस लॉस को भर देगा, उसको कंपनसेट कर देगा। आइए इसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं कि इसमें क्या होता है इंडेमनीफायर। जैसे ए और बी के बीच में हम मान लेते हैं कि कंट्रैक्ट है, ठीक है। ए ने कहा कि मैं कुछ गुड्स जो हैं वो क्या करूंगा, ट्रांसफर करूंगा बी को। इन दोनों के बीच में कंट्रैक्ट है, किसके बीच में, ए और बी के बीच में, ठीक है। तो ये ए जो है इसको गुड्स डिलीवर करेगा बी को दो हजार रुपये में या कुछ हम अमाउंट रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सी आता है और वो प्रॉमिस करता है बी को, सी आता है और प्रॉमिस करता है बी को कि भाई अगर ए की वजह से, ए की वजह से आपको कोई भी नुकसान हुआ, ये डिलीवर नहीं कर पाया गुड, तो उस लॉस को कौन भरेगा, सी भरेगा। तो यहाँ पे सी कौन आ गया, सी आ गया इंडेमनीफायर, ठीक है ना। और बी कौन आ गया, बी आ गया indemnity होल्डर। तो यहाँ पे बी को कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर इसे कोई लॉस हुआ भी, अगर ए डिलीवर नहीं कर पाया गुड, तो उसकी जगह कौन नुकसान भर देगा उसका, सी का, ठीक है ना। और सी कब आएगा, ठीक है, सी तब आएगा जब ये गुड्स डिलीवर नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये समझ आ गया कि इंडेमनीफायर कौन है, indemnity होल्डर कौन है, ठीक है ना। और ये प्रॉमिस कौन करता है और किस लिए करता है कि लॉस जो है वो उसकी भरपाई के लिए करता है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं इसके आगे। तो क्या बात आती थी इसमें कि इसमें एक पार्टी जो है दूसरी पार्टी को बचाती है अगर उसके खिलाफ कोई भी लॉस हुआ, ठीक है ना। तो जो जैसा हमारे बेयर एक्ट के सेक्शन में लिखा था कि by conduct of promisor himself और by conduct of any other person, ठीक है ना। अगर वो लॉस कब भरेगा उसका, कि अगर उस promisor करने वाले ने उसको कोई उसकी वजह से कुछ ऐसा एक्ट किया जिसकी वजह से वो कंट्रैक्ट जो है फुलफिल ना हो पाया और दूसरे को लॉस हो गया, या फिर किसी दूसरे अन्य व्यक्ति की वजह से जो है कंट्रैक्ट में बाधा आ गई और कंट्रैक्ट फुलफिल नहीं हुई और दूसरे व्यक्ति को है जो नुकसान हो गई, तो दोनों जगह में पर्सन लिखा है, मतलब इसमें जो है ह्यूमन कंडक्ट को ही सिर्फ इंक्लूड किया गया है, ठीक है ना। नेचुरल एक्टिविटी या कुछ दूसरे वजह से जो एक्ट होगा उस पर उसकी जिम्मेदारी इंडेमनीफायर पर नहीं आएगी। तो यहीं पर एक क्वेश्चन आता है कि जो इंश्योरेंस के वाला कंट्रैक्ट होता है क्या वो indemnity वाला कंट्रैक्ट होता है कि नहीं। तो इसमें सीधी तरीके हम जान सकते हैं, हमें पता है कि इंश्योरेंस में जो एक्सीडेंट्स वगैरह भी आते हैं, ठीक है, तो उन सारों को इंक्लूड नहीं करते हम indemnity में, इसलिए जो इंश्योरेंस वाला सिस्टम है वो इसमें नहीं आता, ठीक है ना। इंश्योरेंस वाला सिस्टम जो है वो अलग जो सेक्शंस में कंटीजेंट कंट्रैक्ट्स में आता है, सेक्शन 31 में आता है वो कंटीजेंट कंट्रैक्ट में इंश्योरेंस वाला सिस्टम। और दूसरा है इम्प्लाइड है कि एक्सप्रेस कंट्रैक्ट है। तो देखो जब एक व्यक्ति प्रॉमिस करेगा दूसरे को कि भाई मैं इस लॉस के बदले में आपको पैसे दूंगा, तो इससे लगता है कि ये जो है एक्सप्रेस कंट्रैक्ट है, ठीक है। तो ये जो सेक्शन था 124 है। अब हम आगे बढ़ेंगे सेक्शन 125 है। तो अभी जो है सेक्शन 125 है, राइट ऑफ indemnity holder, ठीक है ना। तो इसके राइट क्या क्या हैं, हमें पता है कि indemnity होल्डर कौन है जिसके साथ प्रॉमिस किया गया था, अगर फुलफिल नहीं हुआ कंट्रैक्ट तो क्या है, तो उस केस में वो क्या क्या चीज़ें ले सकता है। देखो सारी डैमेजेस जो भी उसे हुआ, डैमेज हुआ, ठीक है ना, उसकी सारी कंपनसेशन जो है वो उसे मिलेगी। और दूसरी बात, जितना भी उसे कॉस्ट लगा हो, चाहे वो लिटिगेशन में लगा हो या कहीं दूसरे जगह में उसको पैसा लगा हो, वो कॉस्ट भी उसको इंडेमनीफायर देगा। और तीसरा कि जितने भी सम, चाहे उसको उस कंट्रैक्ट के रिलेशन में कहीं भी उसको पैसा लगा होगा या कुछ लगा होगा, तो वो सारा पैसा जो है वो, वो उससे ले सकता है, ठीक है ना। उसको जितना भी लॉस हुआ वो कंपनसेट करवा सकता है। ये चीज़ें हो गई, ठीक है। तो इसके बाद हमें, हमारे पास एक क्वेश्चन आता है कि जो ये कंट्रैक्ट होते हैं indemnity होल्डर वाले, इसमें जो इंडेमनी, indemnity होल्डर है ये कब पैसा ले सकता है इंडेमनीफायर से। इसका मतलब है कि जो इंडेमनीफायर है वो कब लायबल हो सकता है, जब कंट्रैक्ट एक्चुअल में उसको लॉस सफर हुआ indemnity होल्डर को, या फिर अगर अभी तक एक्चुअल लॉस सफर नहीं हुआ है उससे पहले ही indemnity होल्डर पैसे ले सकता है। तो अलग-अलग हाई कोर्ट्स के अलग-अलग इस पे जजमेंट्स हैं। एक हाई कोर्ट ने कहा है कि अगर एक्चुअल लॉस हुआ तभी वो इंडेमनीफायर जो है लायबल होगा। और दूसरे का ये ओपिनियन है कि जब तक ना एक्चुअल लॉस अगर नहीं हुआ है उससे पहले भी जो है indemnity होल्डर वो ले सकता है। इसका मतलब इंडेमनीफायर उससे पहले भी लायबल है एक्चुअल लॉस होने से पहले भी। तो इनका अलग अलग इंटरप्रिटेशंस है। ये था सेक्शन 124 और 125 ऑफ इंडियन contract act 1872।